नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी दोस्त फिर से हाजिर हूँ आपके लिए एक कहानी लेकर। ये कहानी प्रथम बुक्स के द्वारा प्रकाशित की गई है और इसको लिखा है दीपांजना पाल ने। इसके खूबसूरत से चित्र बनाए हैं राजीव इप्पी ने और कहानी का नाम है एक किताब पुचकू के लिए। ये कहानी एक पुचकू नाम की बच्ची की है जिसको किताबें पढ़ने का बहुत शौक है और देखिए वो किताबें पढ़ते समय क्या करती है। पुचकू कक्षा में जाओ, पुचकू बस में जाओ, पुचकू अपना होमवर्क पूरा करो। लगातार उसको आवाज़ें लगा रही हैं, मगर पुचकू है कहाँ? ओहो, पुचकू तो किताबें पढ़ने में मस्त है, उसे तो किसी की भी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही है। पुचकू व्यस्त है क्योंकि उसके पास पढ़ने को किताब है। पुचकू हमेशा पढ़ती रहती है, घर पर, पाठशाला में, पार्क में, बिस्तर में भी। पन्ने के बाद पन्ना, एक किताब के बाद दूसरी किताब, एक के बाद एक, वह सारी की सारी किताबें पढ़कर खत्म कर चुकी है। उसके दोस्त आते हैं, पर तुम हमेशा पढ़ती क्यों रहती हो पुचकू? बोल्टू बोला। डोडला ने पुकारा, इधर आओ ना, कार्टून देखते हैं। बच्चे खेलने को बुलाते हैं, लेकिन पुचकू पुचकू तो कहीं और व्यस्त है। कहाँ व्यस्त है? अरे वहीं किताबें पढ़ने। किताब पढ़ने का तो मजा कुछ और ही है, पुचकू बोली। देखो ये जो गोला देखते हो और ये एक रेखा है, इसको थोड़ा दबाओ, उसको जरा खींचो, लो एक अक्षर बन गया। कुछ अक्षरों को साथ में रखो और ये देखो एक शब्द बन गया। शब्द कभी पते की बात कहते हैं, कभी गुदगुदाते हैं, कभी दुख बांटते हैं, तो कभी आशा की रोशनी दिखाते हैं। शब्द एक दूसरे से जुड़कर वाक्य बनते हैं और वाक्यों से कहानी बन जाती है। कहानी पढ़ते ही आप आनन फानन में दूसरी ही दुनिया में पहुंच जाते हैं। फुर्र। मगर आज पुचकू एक उलझन में थी। वह सारी किताबें पढ़ चुकी थी, पुस्तकालय की सारी पुस्तकें जिन तक उसकी पहुंच थी, एक सिरे से दूसरे सिरे तक सब पढ़कर समाप्त कर चुकी थी। अब यही उलझन में थी वो कि अब वो कौन सी किताब पढ़े, आखिर वो दूसरी किताबें कहाँ से लाए। अब मैं क्या करूं, और कोई किताब नहीं बची है पढ़ने को। पुचकू रोने को आ गई। किताबों की पढ़ने की शौकीन जो थी, और किताबें वो तो उसको कहीं भी आसपास दिखाई नहीं दे रही थी। पुचकू परेशान हो गई और बहुत जोर जोर से रोने लगी। मगर तभी वहां क्या है, पुचकू की नजर ऊपर गई तो एक नहीं, दो नहीं, पूरे तीन खाने किताबों से भरे हुए और बहुत सी किताबें। पुचकू खुशी से झूम उठी क्योंकि वो जो चाह रही थी वो उसे मिल गया। मगर एक गड़बड़ थी, पुचकू तो छुटकू सी थी और पुस्तकों की अलमारी में वे खाने ऊंचे ऊंचे थे, उसकी पहुंच से कहीं बाहर। अब पुचकू पुस्तकों तक कैसे पहुंच पाएगी? अब फिर चिंता खड़ी हो गई उसके सामने कि पुस्तकें तो उसे दिख गई थी, लेकिन वो पुस्तकों तक आखिर पहुंचे कैसे?
क्या वह रस्सी का उपयोग करे या फिर माँ की साड़ी के सहारे ऊपर चढ़ जाए? और अगर वह कमरे में रखी कुर्सियों और मेजों का उपयोग करे तो? इसी उधेड़ बुन में वो लगी हुई थी, लगातार सोच रही थी। तभी पुचकू ने सोचा, अगर उसके पास एक जिराफ होता तो ये काम कितना आसान हो जाता, या कम से कम एक बंदर, या फिर दोनों। हम्म अगर दोनों होते तो तो मजा ही आ जाता, कभी जिराफ की गर्दन से और कभी बंदर से। अपने मनपसंद की किताबें तो वो ले ही लेती। पुचकू को एक तरकीब सूझी। उसने बोल्टू और डोडला को मदद के लिए बुला लिया। चुपचाप बिना कोई आवाज किए सब एक के ऊपर एक चढ़ गए। बोल्टू, तू बड़ा भारी है, डोडला कुड़कुड़ाया। मैंने तुझसे कहा था ना, आखिरी रसगुल्ला मत खा। ये मैं नहीं, बोल्टू फुसफुसाया। ये पुचकू है, पुचकू ने धीमे से कहा। बस हो गया। तभी सब गड़बड़ हो गई। अरे क्या गड़बड़ हो गई? ओहो, एक का पैर फिसला और सब नीचे। पुचकू तो धड़ाम से नीचे गिरी और उसके मुंह से निकला, आहा! ये क्या हुआ? क्या हो रहा है यहाँ? बहुत ही लंबी सी लाइब्रेरियन की आवाज गूंजी। उसने पुचकू को धीरे से नीचे उतारा। बोल्टू और डोडला नौ दो ग्यारह हो चुके थे। पुचकू ने लगभग हाथ में आई किताब की ओर दुखी होकर कहा, क्या मैं कुछ मदद करूं? लंबी लाइब्रेरियन ने कहा। पुचकू ने सोचा कि अब तो लाइब्रेरियन मैम मुझे डांटेंगी। पुचकू ने रुआंसी होकर कहा, मैं तो बस अलमारी पर चढ़ने की कोशिश कर रही थी क्योंकि मेरे पास पढ़ने के लिए किताबें ही नहीं बची हैं। तुमने मुझसे क्यों नहीं कहा? लंबी लाइब्रेरियन बोली, जब तक मैं यहाँ हूँ तुम्हें अलमारी पर चढ़ने की कोई जरूरत नहीं। क्या मैं तुम्हें ऊपर उठाऊं? पुचकू ने हाँ में सिर जल्दी से हिला दिया, क्योंकि वो यही तो चाहती थी और अब तो उसके मन की हो गई। मन ही मन वो खुश होने लगी। तभी पुचकू किताबें चुनने लगी। मैं ये वाली लूंगी और ये और ये भी, और खुशी से बोली, धन्यवाद मैम। वो वाली भी ले लो, जब मैं छोटी थी तब मैंने इसे बड़े चाव से पढ़ा था। लाइब्रेरियन बोली, आप भी कभी छोटी थी? पुचकू ने पूछा। बिल्कुल, तुमसे भी छोटी। फिर मैं बड़ी हुई, तुम भी हो जाओगी, मगर तब तक तुम्हें जिस किताब की भी जरूरत हो मुझसे मांग लिया करो, मैं तुम्हें लाकर दूंगी, ठीक है ना? आइंदा से खुद से मत चढ़ना ऊपर। मगर क्या पुचकू ने सुना? जी नहीं, वह तो किताब में रम गई। वृत्त, रेखाएं, एक अक्षर और फिर दूसरा, एक शब्द और फिर दूसरा, एक वाक्य और दूसरा वाक्य। लो, अब एक नई कहानी, क्योंकि पुचकू के हाथ लग गई है एक नई किताब नई किताब, नई कहानी, और पुचकू खो गई एक दूसरी दुनिया में। कौन सी दुनिया? किताबों की दुनिया और उसके सपनों की दुनिया। तो बच्चों, आप देखा आपने पुचकू कितनी किताबें पढ़ने की शौकीन थी। आपको भी किताबें पढ़ना चाहिए, क्योंकि किताबें आपकी सबसे अच्छी दोस्त होती हैं और ऐसी दोस्त जो कभी भी आपको धोखा नहीं देंगी।